आज मैं मूवी लेकर आया हूँ डैडपूल ये है वेड विलसन जो कि एक्समैन की पुरानी सीरिज में हमें नजर आ चुका है कई बार ये एक्समैन के टीम छोड़ देता है और वो अपना खर्चापानी निकालने के लिए लोग के लिए हफता वोसिली का काम करता है फिर वो भो सही राते रंगीन करते हैं इसी बीच इसको पता चलता है कि इसको कैंसर है उसका वेड दुखी होकर वनेसा को छोड़ देता है तब ही इसको एक बंदा मिलता है जो उसको बताता है कि एक डोक्टर है जो तुमारी बिमारी का इलाज कर सकता है वेड उसकी बात मान जाता और वो उसके साथ चला जाता है और जैसी वो वहाँ पहुंचता है ये लोग इसके साथ एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर देते हैं तो ये लोग इसको पर एक्सपेरिमेंट पर एक्सपेरिमेंट करते जाते हैं जिससे इसका कैंसर दूर हो जाए इसको पर जो एक्सपेरिमे साइड करने की कोशिश करता है उसी दोरान वो डैड़्पुल बन जाता है और सब को मारने लग जाता है वो फेक्ट्री बहुत बुरे तरीके से जल जाती है और साथ साथ इसका पूरा शेर सड जाता है और यहासे जो बन्दा इसको पर अगर वेनेसा को पता चल गया कि मेरा फेस जल चुका है और मैं ऐसा बन चुका हूँ तो वो शायद मुझे छोड़ देगी और फिर फैसला करता है कि वो उस बंदे को ढूंडेगा और अपना फेस ठीक करवाएगा इसलोग अपने लिए नई ड्रेस बनाता है और अपना नाम रखता है डैडपूल और यहाँ पर डैडपूल एक बुड़ी ओरत के घर में रहता है जो की अंधी थी डैडपूल यहाँ सब लोगों से पूछताच करता है कि वो बंदा कहां पर है जिसने में उस पर एक्सपेरिमेंट किया था उसके बाद वो बंदा इसको मिल जाता है वो इसके सारे आदमियों को मार देता है और यह इसको बोलता है कि मेरे फेस को ठीक कर दे और तभी यहाँ पर कोलेसेस आ जाता है जो एक्समैन का मेंबर है और उसके साथ आती है मेगा सोनिक वो डैडपूल को बोलता है कि ऐसे शहर में तबाही मत फैलाओ और इसी दोरान देडपूल ने जिसको पकड़ा होता है वो यहाँ से भाग जाता है यहाँ पर इसके बंदे को पता चल जाता है कि वेड की एक गल्फरेंड है वो उसके गल्फरेंड को किड्नैप कर लेता है उसका देडपूल को पता चलता है और वो आता है एक्समैन के बंदों के पास व अब ही यहाँ पर कोलेसस बोलता है कि एक्समेन का करतव यह कि वह उसे छोड़ दे लेकिन यहाँ पर डैथपूल इसके सर में गोली मार देता है यह फिलम बहुत अच्छी और बहुत अमेजिंग है यहाँ पर डैथपूल वनेशा को अपनी शकल दिखाता है और वो दोनों ब करने का तो आप उसको शेयर कर सकते हैं वीडियो देखने लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद